आप देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज़ अहमद डैंग। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद हैं Chief Engineer Irrigation and Flood Control Mister Hamash Manchanda ji. Sir, स्वागत है आपका news sehar India में।
Thank you.
मैं सर, अ, मैं आपसे जानना चाहूँगा, दो दो डिपार्टमेंट जो हैं आपके अंडर आते हैं, किस तरह का कामकाज रहता है और किस तरह की सर्विसेज जो हैं आपके द्वारा अ, लोगों को दी जाती हैं?
जैसा कि डिपार्टमेंट का नाम है irrigation and flood control, तो इसका प्राइमरी मोटिव जो है किसानों को, फार्मर्स को, जम्मू रीजन का उनको irrigation canals के थ्रू पानी पहुंचाना और साथ में जो हमारी मेजर रिवर्स हैं और नालाज हैं उनका जो flood protection works करवाना।
जी। हमें सर, काफ़ी जगहों पे जिस तरह से आपने नालाज की बात की या रिवर्स की बात की, काफ़ी जगहों पे देखा जा रहा है कि वहाँ का रख रखाव जो है सही तरह से नहीं हो पा रहा है, उसकी वजह से जो है लोगों को मौका मिल रहा है वहाँ पे इंक्रोचमेंट करने का, तो उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाती है?
देखिए, पहले आप नालाज और रिवर्स की बात करते हैं। इंक्रोचमेंट जो है हमारा, इंक्रोचमेंट तो हम सिर्फ अपनी लैंड जिसको कि फ्लड प्लेन में आएगी उसका ही ज़िम्मेवार अपने आप को मानेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
उसके अलावा अगर, अगर कोई इंक्रोचमेंट है तो वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट के को देखना है उसका।
जी जी।
हमारा जो है flood protection works हैं रिवर्स के और नालाज के, ये दो तरह से हम करते हैं, short term, long term. Short term तो हो गया, हम डिफरेंट अपने बजट्स में, डिस्ट्रिक्ट सेक्टर, यूटी में उसका कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं।
जी।
इसके अलावा लॉन्ग टर्म में हमारी कुछ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती हैं flood management programme के अंदर, जिसमें कि हम इसमें लॉन्ग टर्म काम करते हैं। उसकी सेंट्रल वाटर कमीशन से उनके प्रोजेक्ट्स ओके करवा के फिर हम वो एग्जीक्यूट करवाते हैं।
जी। तो हमें सर, जम्मू कश्मीर यूटी में तब्दील हो चुका है, तो उसके बाद में क्या-क्या बदलाव जो हैं irrigation और Flood Control में आए हैं?
देखिए, अभी तो पहला साल ही है, उसके बाद से इसमें फंडिंग का मेन आएगा। फंडिंग में पहले जैसे स्टेट में कई स्कीम्स में नाइन्टी टेन की रेशो होती थी, कईयों में सेवेंटी थर्टी की होती थी, तो यूटी के बनने के बाद वो सारा फंडिंग जो है वो यूनियन गवर्नमेंट से हो जाएगी।
जी। जी। तो हमें सर अभी भी काफ़ी सारी जगहें ऐसी हैं जिनको जो है बाउंड्री लाइंस जो बनाने की ज़रूरत है, अभी तक जो है कुछ काफ़ी पुरानी बनी हुई हैं, वो लीकेज हो रही हैं, काफ़ी सारी जो समस्या उस वजह से है जो आम जनता को आ रही है, तो वो क्यों नहीं ठीक हो पा रहा है?
जी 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 ये रेकरिंग इशू है। इसमें हम सोचें कि हम किसी वन पॉइंट ऑफ टाइम पे हंड्रेड परसेंट ओके कर देंगे, वो नहीं होगा। सो ये डिफरेंट स्कीम्स हैं। अभी रिसेंटली हमने अपनी चार प्रोजेक्ट नाबार्ड के अंडर भेजी हैं, जिसमें रणबीर कैनाल का हमने ढाई सौ करोड़ का प्रोजेक्ट सबमिट किया है, प्रताप कैनाल का अखनूर में कोई सेवेंटी फाइव करोड़ का दिया है, इसी तरह चिनाब और तवी में फिफ्टी फिफ्टी करोड़ के प्रोजेक्ट दिए हैं।
जी।
तो ये एक प्रोग्राम की मैं बात कर रहा हूँ।
जी जी बिल्कुल।
इसी तरह से डिफरेंट प्रोग्राम्स में चलता रहता है। ये रिकरिंग इशू आएंगे, इसमें हम सोचें कि एक बार हम ठीक कर देंगे फिर तीस साल कुछ नहीं होगा, ऐसा नहीं है।
जी।
ये रिकरिंग चलेगा। ये
सर, कैनाल्स की सफाई की बात जब आती है, हर साल जो है सफाई के लिए करोड़ों रुपया खर्चा जाता है, तो उसकी भी कई जगहों पे देखा जाता है कि बाउंड्री जो है उसका आसपास का कहीं ना कहीं लीकेज दिखा जाता है, उसके पैचेस की कहीं ज़रूरत पड़ती है।
मैं मैं बात करता हूँ, ये जो आप सफाई की बात कर रहे हैं, ये हमारा डिसिल्टिंग प्रोग्राम के अंडर होती है, हर साल होती है। जैसे इस टाइम भी कैनाल्स का क्लोजर डिक्लेयर हो गया हुआ है, पंद्रह जनवरी से टेंडरिंग हो गई हुई है, एक दो दिन में टेंडर्स खोल दिए जाएंगे, उसके बाद अलॉटमेंट का प्रोसेस शुरू हो जाएगा और मार्च के फर्स्ट वीक में हम सफाई का काम शुरू कर देंगे।
दिक्कत सबसे बड़ी जो लोगों को लगता है वो आती है अर्बन एरियाज़ में, जहाँ जहाँ कैनाल अर्बन एरियाज़ में पास करती है।
जी जी।
हमारा जो डिपार्टमेंट है इसका काम है डिसिल्टिंग करना, लेकिन हम डिसिल्टिंग के अलावा म्यूनिसिपल गार्बेज भी उठा रहे हैं।
जी। जी।
आप इस टाइम रणबीर कैनाल कैनाल हेड पे मेरे ऑफिस के पास ही चले जाइए, अब देखिए कितना गंद उसमें पड़ा हुआ है, वो सिल्ट थोड़ी है।
जी। जी बिल्कुल।
जो डिसिल्टिंग का प्रोग्राम बना था ये था कि जैसे चिनाब रिवर में सिल्ट कंटेंट बहुत है तो ये सिल्ट जमा हो जाती है, इसको साल के साल उठाना है ताकि कैनाल की कैरिंग कैपेसिटी वही रहे।
जी।
अब सिल्ट तो है ही है, लेकिन जो साथ में ये गार्बेज आ जाता है बीच में, आप ये देखें ड्रेन्स कितनी पड़ रही हैं, वो हमने आइडेंटिफाई किया हुआ है, जीएमसी से टेकअप भी किया हुआ है, कितनी ड्रेन्स आप मुट्ठी के आगे आ जाइए, कितनी ड्रेन्स इसमें पड़ रही हैं।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
उसी तरह तवी कैनाल में आप रेलवे स्टेशन से ज़रा एक चक्कर लगा के आइए, देखिए कितना अभी भी उसमें पानी नज़र आएगा। जब हमने कैनाल बंद कर दी है तो वो पानी कौन सा है?
जी।
वो हाउस होल्ड हाउस होल्ड नालियों का पानी है।
बिल्कुल, वो नालियों का। बिल्कुल।
तो अर्बन एरियाज़ में दिक्कत आती है, रूरल एरियाज़ में हो जाता है मैनेज। यहाँ भी सफाई कर देते हैं, बट जब उसकी आप देखेंगे कि इतने पैसा खर्च हो गया, शक्ल नज़र नहीं आई, तो वो इस वजह से है, ये जो गार्बेज और ड्रेन्स बीच में आ रही हैं।
जी। सर आम जनता को कितना इसमें सतर्क होने की ज़रूरत है, कितना जो है सहयोग करने की ज़रूरत है?
देखिए, सबसे आम जनता का सहयोग तो चाहिए ही चाहिए।
जी।
जो गंद खुद आम जनता फेंकती है बीच में, कम से कम वो उसमें परहेज़ करे।
जी। जी।
अगर हम अगर अर्बन एरियाज़ में बीच में गंद फेंकते हैं तो ये समझिए कि यही पानी आगे हमने किसानों को देना है, वही सब्जियां उगाएंगे, वही गेहूं और चावल उगाएंगे, वही हमने खानी है, फिर हम ही को खानी है।
जी। जी। घूम फिर के फिर आम जनता के पास ही, बिल्कुल।
तो जितना उसमें परहेज़ करेंगे उतने नहरों की सफाई अच्छी होगी और एस्थेटिकली भी अच्छा लगेगा, साफ़ पानी जब निकल रहा होगा।
जी। सर कई जगहों पे अगर किसी को कोई दिक्कत आती है, कोई नाले के पास में किसी का घर है या कुछ इस तरह का है, अगर उसको उस नाले की वजह से या उसका जो बाउंड्री है वो कमज़ोर है, वहाँ पे अगर कोई जो क्रेट्स लगवाने हैं तो उसमें कितना एक समय लग जाता है उसको अगर वो राहत उस तक पहुँच सके?
देखिए, इसमें हम अपने प्लान में उसको अकोमोडेट, हमारी एक बजट की सीलिंग होती है, तो डिमांड्स पूरी, मैं कहूँ कि पूरी डिमांड्स एक टाइम पे नहीं हो पाती, पर फेज मैनर में डिमांड्स पूरी हम करते हैं, उसको अपने प्लान में प्रोजेक्ट करते हैं और वो कर देते हैं।
जी। तो हमें सर क्या मैसेज रहेगा आपका आम जनता के लिए?
सबसे है कि नहरों में गंद आम जनता जो है कम से कम, कम से कम मैं कहूँगा नहीं फेंके तो सबके लिए अच्छा है।
नहीं फेंके, बिल्कुल।
जी,
जी चलें, शुक्रिया सर हमारे साथ बातचीत करने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए।
thank you, thank you.
तो ये थे हमारे साथ Hamash Manchanda जी, जो कि Chief Engineer हैं irrigation और Flood Control Department के। इन्होंने अपने व्यूज़ हमारे साथ साझा किए और काफ़ी सारी जानकारियाँ जो हैं वो हमें दी। फ़िलहाल दीजिए इजाज़त, मैं अरफाज़ अहमद डैंग, कैमरामैन शाहनवाज़ के साथ।